गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज बेटा हम डिस्कस करने वाले हैं प्रोसेसिंग Device के बारे में। कंप्यूटर का प्रोसेसिंग Device कौन सा होता है बेटा? हमारा सीपीयू होता है। सीपीयू को और हम क्या बोलते हैं? ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर भी बोलते हैं, क्योंकि with the help of CPU जितनी भी प्रोसेसिंग होती है आपके कंप्यूटर के अंदर, जितनी भी कैलकुलेशन वर्क है, जितना भी वर्क होता है आपके कंप्यूटर के अंदर, ठीक है, इनपुट्स आउटपुट डिवाइसेस की जितनी भी फंक्शनिंग है, सबको कंट्रोल करने का काम कौन करेगा? आपका सीपीयू करेगा, ठीक है। तो सीपीयू क्या होता है बेटा? मेन पार्ट है आपके कंप्यूटर का, दैट्स वाई हम इसे क्या बोल देते हैं? ब्रेन, क्योंकि जितनी भी एक्टिविटीज़ है उन सबको कंट्रोल कौन करता है? आपका सीपीयू ही कंट्रोल करता है। सीपीयू के बेटा तीन पार्ट्स होते हैं, A L U, C U and M U. A L U की फुल फॉर्म होती है arithmetical logical unit, C U की होती है कंट्रोल यूनिट, एम यू की होती है मेमोरी यूनिट। जैसे आपको इनके नेम से पता चल रहा है ना, ये इन्हीं चीज़ों के काम आता है। जैसे ए एल यू है आपका अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट। अर्थमेटिक का मतलब क्या होता है बेटा? जितने भी ऑपरेशंस हैं आपके, जैसे कि अर्थमेटिक में क्या कौन कौन से ऑपरेशन आ गए, addition, subtraction, multiplication, division. Logical के अंदर क्या आते हैं बेटा? जितने भी कंपैरिजन वाले ऑपरेशन है, जैसे ग्रेटर देन, लेस देन, ठीक है, ये सारी चीज़ें। इस ए एल यू की हेल्प से हम क्या करते हैं बेटा, जितने भी कंप्यूटेशन वर्क है आपका, चाहे वो अर्थमेटिक कंप्यूटेशन हो चाहे वो लॉजिकल कंप्यूटेशन हो, सारे काम किसके अंदर होते हैं? ए एल यू के अंदर ही परफॉर्म होते हैं, ठीक है। It perform all the arithmetic computation and logical operation. इसकी हेल्प से हम सारे अर्थमेटिक कंप्यूटेशन करते हैं एंड लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। It perform the mathematical calculation, ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन करता है जिसके अंदर एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन आते हैं। लॉजिकल भी परफॉर्म करता है। लॉजिकल के अंदर क्या क्या आ गया आपके, एंड, और, ग्रेटर देन, लेस देन, ये सारी चीज़ें। ओके, सेकंड है सी यू। सी यू का मतलब कंट्रोल यूनिट। कंट्रोल यूनिट का काम क्या होगा बेटा? कंट्रोल करना। जितनी भी, अ, आपकी, अ, दूसरी यूनिट्स है कंप्यूटर की, ए एल यूज़, एम यू, इन सब की जो एक्टिविटीज़ होती है, इन सबको कंट्रोल करने का काम कौन करेगा? आपका सी यू करेगा, ठीक है। It control all the operations of a computer. Computer के जितने भी ऑपरेशंस होते हैं उन्हें कंट्रोल कौन करेगा? आपका सी यू कंट्रोल करेगा। It takes data to the A L U. ये डाटा को कहाँ तक पहुँचाएगा? ए एल यू तक। डाटा को पहुँचाने का काम कौन करेगा? सी यू करेगा। And from A L U to the memory, और फिर ए एल यू से मेमोरी यूनिट के पास पहुंचाने का काम भी कौन करेगा? सी यू ही करेगा, ठीक है। दैट मीन्स हमने जो इनपुट दिया कंप्यूटर को वो किसके पास जाएगा? सी यू के पास जाएगा। सी यू उसको किसके पास भेजेगा? ए एल यू के पास भेजेगा। जैसे ही ए एल यू उस पर सारा काम परफॉर्म अपना कर देगा, वो दोबारा किसके पास जाएगा? सी यू के पास जाएगा। एंड सी यू उसके को इसके पास भेज देगा, एम यू मेमोरी यूनिट के पास सेंड कर देगा, ठीक है। एंड जैसे ही हम एंटर प्रेस करेंगे, जैसे ही हम वो डाटा को हम आउटपुट मांगेंगे, तो वो मेमोरी यूनिट से दोबारा किसके पास जाएगा? सी यू के पास, और हमें क्या मिल जाएगा? हमारा आउटपुट मिल जाएगा, ठीक है। दैट मीन्स जितनी भी कंट्रोलिंग होगी आपकी, जो मेन काम करेगा, इंटरमीडिएटर का काम करेगा बेटा, वो कौन करेगा? आपका सी यू करेगा, ठीक है। दैट मीन्स सारी एक्टिविटीज़ कंट्रोल कौन कर रहा है? आपका सी यू कर रहा है।
नेक्स्ट है एम यू एम यू का मतलब क्या है? मेमोरी यूनिट ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कंप्यूटर सिस्टम का। Memory unit receive data and hold it and then deliver it according to the instruction memory unit क्या करता है बेटा? जो आपने डाटा वर्क कर लिया बेटा, आपने ए एल यू में आपके पास डाटा आ गया, उस पर प्रोसेसिंग होगी। फॉर एग्जांपल हमने इनपुट दिया फाइव प्लस सेवन ठीक है? Five plus seven A L U ने उसके ऊपर प्रोसेसिंग किया, वो आंसर मिल गया आपको ट्वेल्व वो ट्वेल्व आंसर कहाँ पर स्टोर होगा आपका? एम यू के अंदर, मेमोरी यूनिट के अंदर। जैसे ही हम एंटर प्रेस करेंगे कंप्यूटर के अंदर, वो रिजल्ट हमें किस पे मिल जाएगा? आउटपुट पे मिल जाएगा, ठीक है। तो that means जो हमने प्रोसेसिंग किया है, जो हमारा जो डाटा है, उसको स्टोर करने का काम का किस पार्ट में होता है? सीपीयू के एमयू पार्ट में होता है मेमोरी यूनिट के अंदर स्टोर किया जाता है डाटा को, ठीक है। तो ये आपकी बेटा तीनों यूनिट तीनों क्या थे आपके प्रोसेसिंग Device के बारे में डिस्कस किया। उसके जो तीनों यूनिट्स हैं आपकी A L U C U and M U A L U सारे अर्थमेटिकल लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करने का काम करता है, सी यू सारी ऑपरेशंस को कंट्रोल करने का काम करता है, एम यू सारे डाटा को स्टोर करने का काम करता है, ठीक है। तो आप इसको रीड कर लेना और कोई डाउट हो तो पूछ लेना। Okay, thank you.